फैमिली वेग्राउंड अच्छा होने से बेटा अच्छा होगा जरूरी नहीं है लेकिन मैं पुलक सागर आपको कहता हूं कि आपको यह अपनी बेटी की साधी करना है उसके हाथ पीले करना है उसका रिस्ता ले करके जाना है तो ना घर देखना ना परिवार देखना ना बेटा बैसई होगा कोई जरूरी नहीं है माता जैसी है बेटा बैसई होगा कोई जरूरी नहीं है ध्यान रखना लेकिन यह बिल्कुल जरूरी है कि दोस्त जैसे होंगे लड़का बैसा दोस्तों का वैग्राउंड देखो आप यह देखो किसके साथ उठता है किसके साथ या माबाप से छिपके काम करते हैं लड़के, माता पिता को पता नहीं चलता, दोस्त सड़कों पे बाहर क्या करते हैं, किसी भी बेटी की साधी करो, तो लड़के के दोस्तों के बारे में जानकारी जरूर लेना, यदि लड़का अच्छा होगा, तो अच्छे लोगों की जंगती में उड़ता आदमी जैसे मावाप होते हैं बैसा नहीं होता जैसे दोस्त होते हैं आदमी बैसा हुआ करता है ध्यान रखिए मान्यवर एक सीख दी है मैंने आपको इस पर कोई ध्यान नहीं देता है आप बताईए ना एक बेटा सही गलत किसकी बज़े से होता है बाप की बज़े से मा की बज़े से नहीं मेरे भाई एक सरावी बाप भी चाहता है कि मेरा बेटा सराव ना पिए ध्यान रखना एक जुआड़ी भी चाहता है कि मेरा बेटा जुआ ना खेले और एक बेस्या भी चाहती है कि मेरी आँलाद इस गंदगी में जीवन न बिटाए ध्यान रखना एक चोर ने भी ऐस अपना नहीं देखा होगा कि मेरा बेटा चोर वने कोई मावा पोलाद को चोर Metropolitan को जुट बोलना नहीं सिखाते हैं कोई माता पिता शराप पीना नहीं सिखाते हैं कोई माता पिता सिग्रेट पीना नहीं सिखाते हैं सिग्रेट पीने वाला बाप भी चाहता है कि मेरा बेटा सिग्रेट ना पी ध्यान रखना मानिवर मालूमें सिग्रेट पीना कौन सिखाता है दोस्त सिखाते हैं सबसे पहले शराब पीना रिष्टेदार या माबाप ने नहीं स सिखाता है कि बेटा तू पी ले, ध्यान रखना, लेकिन सबसे पहले शराब पीना कोई सिखाता है, तो दोस्त सिखाया करते हैं, सबसे पहले हाथ में सिग्रेट आई, तो माँ बाप और भाई के द्वारा नहीं, एक दोस्त के द्वारा हमारे हाथ में सिग्रेट आती है, एक गर्वत्ति में लटका है, ध्यान रखिए, मानिवार, ऐसे बहकाने वाले बहुत मिलेंगे जिन्दगी में, मानिवार, मैं तो कहता हूँ, यदि बिगाडने वाले दोस्तों से तो, बिना दोस्त की जिन्दगी गुजार लोगू अच्छी हुआ करती है, लेकिन ऐसे दोस्तो की संगती ना करो जो हमारी जिन्दगी को बरबात करके रख दिया करते हो आप सोचिए जीवन में संगती का बहुत असर पड़ता है एक पानी की बून जो आकास से गिरती है और यदि वही पानी की बून किसी नीम के पेड़ में चली जाए तो उसका स्वाद कैसा हो जाता है मेरे भाई बताइए कड़वा हो जाता है नीम जानते हैं नहीं जानते हैं तो बोलो न जानते हैं नहीं तो मैं समझता तुम कुछ जानते ही नहीं हो एक नीम के पेड़ में चला जाए तो स्वाद उसका कडवा हो जाता है वही पानी की बूंद गन्ने के खेत में चली जाए तो मीठी हो जाया करती है वही पानी की बूंद यदि केले के पेड में चली जाए तो कपूर बन जाया करती है वही पानी की बूंद यदि साप के मुख में चली जाए तो हला हल जहर बन जाया करती है वही पानी की बून नाली में चली जाये तो गंदी नाली हो जाती है वही पानी की बून यदि समंदर में गिर जाये तो खारी हो जाती है वही पानी की बून यदि सीपी के मुँ में चली जाये तो मोती बन करके निखर जाया करती है बूंद एक ही है ये इतने रूप क्यों हुए उस बूंद के संगती के कारण से किसकी संगती करी उसने मोती बना सीप की संगती से और जहर बना साप की संगती से ध्यान रखे